आज हम ग्यारहवीं का भौतिकी का असाइनमेंट का आंसर देखने वाले हैं अगस्त मंथ का। एक एक क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पे दिया जाएगा और अच्छे से बताया जाएगा, समझाया जाएगा। आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है। हर सब्जेक्ट के आंसर आपको यहाँ पे मिलते हैं। अगर आपको किसी भी चीज़ का आंसर नहीं मिल रहा है तो आप कमेंट करके बताइए, कोई भी डाउट हो आपका सॉल्व किया जाएगा। पहले प्रश्न से यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। एक हल्के और भारी पिंड के संवेग समान है, उनमें से किसके पास अधिक गतिज ऊर्जा होगी? सिंपल सी बात है यहाँ पे कि अगर संवेग समान होता है किसी भी दो चीज़ों का तो इसमें गतिज ऊर्जा सीधे सीधे द्रव्यमान के व्युत्क्रमानुपाती हो जाती है सूत्रों से। सूत्र आप खुद से पढ़े होंगे तभी आप यहाँ पे समझ पाएंगे। तो यहाँ पे आंसर हमको यही लिखना है कि संवेग नियत होने पर गतिज ऊर्जा पिंड के द्रव्यमान के व्युत्क्रमानुपाती होती है, इसलिए हल्के पिंड की गतिज ऊर्जा भारी पिंड से अधिक होगी। दूसरा क्वेश्चन क्या आता है, एक जूल को परिभाषित कीजिए। तो इसमें क्या लिखना है, जब किसी वस्तु पर एक न्यूटन का बल लगाने पर वस्तु में बल की दिशा में एक मीटर का विस्थापन हो जाता है तो किया गया कार्य एक जूल कहलाता है। एक न्यूटन बल लगाना है, एक मीटर विस्थापित करना है, जो कार्य होगा उसको एक जूल कहेंगे। यही जूल का परिभाषा है आपका यहाँ पे इलेवेंथ के लिए। इसके बाद हम चलते हैं तीसरे नंबर के क्वेश्चन पर, अभिकेंद्र बल द्वारा किए गए कार्य का मान निकालिए। तो सिंपल सा है, आपको मान निकालना है। वृत्तीय मार्ग पर गतिमान वस्तु पर मार्ग के केंद्र की ओर कार्य करने वाले बल को अभिकेंद्र बल कहते हैं। कण हमेशा वृत्तीय गति में रेडियल दिशा जो होती है, जो रेडियस की दिशा, त्रिज्या की दिशा जो होती है, उसके लंबवत ही कार्य करता है, इसलिए इसका अदिश गुणन शून्य हो जाता है। अगर आप पढ़े होंगे तो देखे होंगे डॉट प्रोडक्ट। इस वजह से अभिकेंद्र बल द्वारा एक गोलाकार गति में किया गया कार्य हमेशा शून्य होता है। सिंपल है, खंड ब है। प्रत्येक प्रश्न के लिए दो अंक है यहाँ पे और आपको इनके आंसर देने हैं। कार्य ऊर्जा प्रमेय को लिखना है। कार्य ऊर्जा प्रमेय क्या बोलता है, किसी वस्तु पर परिणामी बल लगाने पर बल द्वारा किया गया कार्य उसकी गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है। यही कार्य ऊर्जा प्रमेय है। जितना बल लगाओगे और उससे जो गतिज ऊर्जा में परिवर्तन होगा उसी को कार्य ऊर्जा प्रमेय कहते हैं। यह उसके इक्वल होता है। अब यहाँ पे दिखाया गया कि यदि किसी वस्तु पर परिणामी बल लगाने पर उसका वेग नियत रहता है तो वस्तु की गतिज ऊर्जा में परिवर्तन जीरो होता है। इस वजह से किया गया कार्य भी शून्य होता है। इसके बाद हम देखेंगे पाँचवें नंबर का क्वेश्चन। पाँचवें नंबर का क्वेश्चन में पूछा गया गाड़ियों में मडगार्ड का प्रयोग क्यों किया जाता है। तो बहुत सिंपल है कि यहाँ पे देखिए क्या लिखा गया है कि अभिकेंद्र बल के कारण जो गाड़ियों के पहियों में जो कीचड़ लगे होते हैं वो ऊपर की ओर स्पर्शीय रेखा दिशा में फेंकते रहते हैं। इस वजह से अगर गाड़ी जब चलती होती है और अगर मडगार्ड नहीं होगा तो वो वो जो कड़ चिपके होते हैं कीचड़ के वो बाहर की तरफ आ जाएंगे और आसपास जितने भी लोग गुजर रहे हैं या जो बैठा होगा साइकिल वगैरह मोटरसाइकिल वगैरह पर उन पे जाकर लग जाएंगे। इसको रोकने के लिए मडगार्ड वहाँ पे लगाया जाता है। छठे नंबर के क्वेश्चन पे मूव करते हैं। प्रत्यास्थ और अप्रत्यास्थ संघट्ट के बीच अंतर लिखिए, वो भी दो ठो।
तो यहाँ पे प्रत्यास्थ संघट्ट और अप्रत्यास्थ संघट्ट में दो अंतर इस प्रकार हैं। इसमें किसी तरह की ऊर्जा की हानि नहीं होती, इसमें गतिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा है यहाँ पे, गतिज ऊर्जा संरक्षित रहती है, जबकि अप्रत्यास्थ संघट्ट में ऊर्जा की हानि होती है और गतिज ऊर्जा संरक्षित नहीं रहती। प्रत्यास्थ संघट्ट में निकाय का संवेग संरक्षित रहता है, उसमें संरक्षी बल कार्य करता है, जबकि अप्रत्यास्थ संघट्ट में भी संवेग संरक्षित रहता है, लेकिन इसमें असंरक्षी बल कार्य करता है। तो ऐसे आप लिख देंगे आंसर को, बहुत इजीली यहाँ पे आंसर्स को दिया गया है। फिर भी अगर कोई डाउट होता है, सीजी बोर्ड स्टूडेंट है आप, तो इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपके लिए हर एक चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड की जाती हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स के लिए, त्रैमासिक आएगा, अर्धवार्षिक, सारी चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है और आप बहुत अच्छा स्कोर करके यहाँ से जाएंगे। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके बाद हम मूव करते हैं प्रश्न नंबर सात पे। द्रव्यमान केंद्र को परिभाषित कीजिए, किसी द्विकर्ण निकाय के द्रव्यमान केंद्र के लिए व्यंजक लिखिए। तो आपको ये लिखना है द्रव्यमान केंद्र क्या होता है। तो जब निकाय किसी बाह्य बल के अंतर्गत गति करता है तब उसका कोई बिंदु इस प्रकार गति करता है कि जैसे निकाय का समस्त द्रव्यमान उस बिंदु पर केंद्रित हो तथा बाह्य बल भी इसी बिंदु पर आरोपित हो, तो उस बिंदु के निकाय का उसको द्रव्यमान केंद्र कहते हैं। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं ये द्रव्यमान केंद्र की परिभाषा है। इसके बाद दिया गया है कि द्विकर्ण के केंद्र के लिए व्यंजक लिखिए। तो द्विकर्ण द्रव्यमान के लिए यहाँ पे आपको फिगर छोटा सा ड्रॉ कर देना है, दो नंबर का क्वेश्चन है तो, और आपको दिखा देना है कि पहले का डिस्टेंस are one, दूसरे का are to, तो द्रव्यमान केंद्र बीच में आर सी एम से उसको प्रदर्शित कर देंगे और यहाँ पे ऐसे लिख देंगे। तो ये सूत्र है, कोई भी डाउट है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं यहाँ पे। इसके बाद आठवें नंबर के प्रश्न पे हम मूव करते हैं। एक ट्रक है और एक कार की गतिज ऊर्जा सीधी सड़क गति पर कार्य कर रहे हैं, उसके इंजन एक साथ बंद हो जाते हैं, कौन कम दूरी पर रुकेगा, समझाइए क्यों। इस पे आपको समझाना पड़ेगा, मैंने यहाँ पे फॉर्मूला दे दिया है सिंपल सा। गतिज ऊर्जा दोनों की समान है। अब ध्यान दीजिए मास और जो वेलोसिटी है, मतलब द्रव्यमान और वेग का गुणनफल ही गतिज ऊर्जा होती है, यहाँ पे स्क्वायर होता है उसको छोड़िए, मास और वेग मतलब द्रव्यमान और वेग का गुणनफल गतिज ऊर्जा होती है। एक का मास ज़्यादा हो जाएगा, जिसका मास ज़्यादा रहेगा उसका वेग यहाँ पे कम होना होगा, क्योंकि मास और वेग का गुणनफल ही गतिज ऊर्जा होगी और जो कि दोनों में समान है। अगर आप पढ़े होंगे तो ही समझ पा रहे होंगे इस बात को। तो यहाँ पे देख लीजिए कि इसमें मास इसका ज़्यादा है जो यहाँ पे ट्रक है, इस वजह से इस, इसका जो वेग होगा वो कम होगा, और जिसका वेग कम होगा वो जाके कम दूरी पे कम दूरी तय करेगा, क्योंकि एक ही साथ इंजन बंद कर दिए जाते हैं, जिसका वेग ज़्यादा होगा वो ज़्यादा दूरी तय कर लेगा। इसके बाद नौवें नंबर के क्वेश्चन पे मूव करते हैं। रोड रोलर को धकेलने के बजाय खींचना आसान है क्यों? ऐसा चित्र आप बना देंगे और दिखा देंगे कि इसमें खींचने की बजाय धकेलना, और यहाँ पे क्या क्वेश्चन है देखिए, यहाँ पे धकेलने की बजाय खींचना क्यों आसान है। तो खींचने पे आप दिखा देंगे, यहाँ पे आप जानते होंगे इसको कैसे दो भागों में दो घटक करेंगे, क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर, और दोनों घटकों में दिखा देंगे कि किसमें आसान होता है, खींचने में या धकेलने में।
तो सिंपल है, आप देख सकते हैं, कोई भी डाउट होगा तो कमेंट करके आप बताएंगे। ये सारी चीज़ें आपको लिखनी पड़ेंगी तभी जाके आपको पूरे का पूरा नंबर मिलेगा। दसवें नंबर के क्वेश्चन पे मूव करते हैं। यदि किसी वस्तु पर लगने वाले नेट बल को दोगुना कर दिया जाए तो उसके त्वरण पर क्या प्रभाव होगा। नेट बल को आप सिंपल सा फॉर्मूले से भी दिखा सकते हैं और ऐसे भी लिख सकते हैं। नेट बल को दोगुना कर देते हैं, द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं होता तो त्वरण भी दोगुना हो जाएगा। सिंपल सा आंसर है। ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है, सर्पी घर्षण और लोनी घर्षण में अंतर लिखिए। चार अंतर बोला है, तीन अंतर आपको यहाँ पे दिखाया गया। चौथा अंतर क्या होगा सुन लीजिए आप। चौथे अंतर में आप उदाहरण दे देंगे कि अगर हम रखते हैं किसी बुक को टेबल पे और वहाँ पे जो घर्षण खींचते हैं उसको तो प्रोड्यूस होता है, उसको हम सर्पी घर्षण का उदाहरण दे देंगे। बेलन घर्षण का अब कोई भी चीज़ अगर नीचे जाती हुई है, मतलब गोल गोल करती हुई नीचे जाती है, तो उसका उदाहरण दे देंगे तो हम वो कौन सा बेलन घर्षण हो जाएगा। तो ऐसे हम करेंगे, सिंपल सा आंसर है यहाँ पे। और जो भी डाउट है आप कमेंट करके बताइए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं हम अगले वीडियो में।